ठीक है, मैंने कहा पहले आपने करना है बेसिक, जो बच्चे नए हैं बेसिक मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट जो है टैक्स का, उसके बाद आप इस चैप्टर पे आइएगा तो आपको समझ में आएगा, अदरवाइज फिर आपको कंफ्यूजन रहेगा जितने बच्चे नए हैं। चलिए sir, capital budgeting, sorry capital budgeting कह रहा हूं मैं, काफी टाइम से कैपिटल बजटिंग करा रहा हूं फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, वही याद रह गया। सर देखिए, हमने सेक्शन 54 कर लिया जिसके अंदर था कि आपका या हो इंडिविजुअल या एचयूएफ जिसको डिडक्शन मिलेगा। नंबर दो, घर जो आपको बेचना था वो रेजिडेंशियल एचपी बेचना था। नंबर तीन, ये लॉन्ग टर्म होना चाहिए। नंबर चार, आप दो साल के बाद खरीदे या एक साल बिफोर खरीदे और कंस्ट्रक्शन के लिए तीन साल। नंबर पांच, सीजी में डिपॉजिट कर सकते हैं। जो खरीदना है वो मैक्सिमम दो करोड़ से ऊपर नहीं होना चाहिए और टू हाउस ही अलाउड है। और नंबर छह, आपने जो घर परचेज किया हुआ है उस परचेज को सोल्ड नहीं करना तीन साल तक। ये था 54। सर ऐसे ही हमने 54 बी देखा था। सर ये भी था इंडिविजुअल के लिए और एचयूएफ के लिए। सर इसके अंदर एग्रीकल्चर लैंड बेचना था। सर ये एनी, चाहे आपका लॉन्ग टर्म हो चाहे आपका शॉर्ट टर्म हो, इसके अंदर देखा जाए तो आपको अगेन बनाना तो है नहीं, तो बिफोर वन ईयर आफ्टर टू ईयर बोला गया। कंडीशन ये है कि आपको एग्रीकल्चर एक्टिविटी दो साल तक आपने किए हो या आपके मम्मी पापा ने या दादा दादी ने इसके ऊपर एग्रीकल्चर एक्टिविटी किया हो। इसके बाद सर इसके अंदर क्या था सर, आपको जो बाय करना है सर, बाय करना है एग्रीकल्चर लैंड ही बाय करना है।
और आपकी इच्छा है कहीं भी करिए, और इसको सोल्ड नहीं करना, यही कुछ कंडीशन था हमारे पास दो। लेकिन व्हाट अबाउट, फिर से कुछ लोगों का, कुछ पब्लिक का ये रिएक्शन था, सर हमने घर बेच दिया और हम घर नहीं खरीद रहे, हमारे पास दो घर था, एक घर हमने बेच दिया, अब हम घर नहीं खरीद रहे, तब भी क्या आप capital gain लोगे? हमारा जो घर बेचने का मुद्दा था, हमें अपने घर पे बहुत अर्जेंट वर्क था, या हमें नहीं चाहते कि ज्यादा मकान हमारे पास हो। ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट ने बोला कि हम एक सेक्शन लेके आते हैं, ये सबके लिए होगा। एक सेक्शन लेके आते हैं वो सबके लिए होगा, दैट इज 54 EC, सबके लिए। पहले इंडिविजुअल था, एचयूएफ था, अब सबके लिए लेके आएंगे ये सेक्शन। आपको एग्जेम्पशन 54 EC में लेना है तो सबसे पहले किसको मिलेगा? किसी को भी मिल सकता है, चाहे आप कंपनी हो, चाहे आप पार्टनरशिप हो, चाहे आप, आ, एओपी, बीओआई, कोई भी हो, हर किसी को। सर यहां पे एसेट्स क्या बेचना है, क्या एसेट्स बेचना है? बोला कोई एसेट्स बेचो। सर अगर घर हम बेचेंगे तो क्या डिडक्शन मिल जाएगा? बोला घर बेच के घर खरीदते हो तो, तो चौवन में हो आप, लेकिन घर बेच के जो हम बताएंगे वो खरीदना है तो आ जाओगे 54 EC में। सर एग्रीकल्चर लैंड बेच के एग्रीकल्चर लैंड खरीदा तो, तो 54 बी में हो, लेकिन एग्रीकल्चर लैंड को बेच के जहां हम बताएंगे वहां पैसे लगाओ तो आप आ जाओगे 54। यानी any kind of assets, gold बेचो, घर बेचो, कोई भी एसेट्स बेचो आप, आपको जहां हम बोलेंगे वहां पे इन्वेस्टमेंट करना होगा। सर यहां पे बोला गया आपको करना होगा इन्वेस्टमेंट, और सर सरकार को भी पैसे, पता है सरकार इतना कर्जा ले लेती है, कर्जा लेती है वर्ल्ड बैंक से, अदर कंट्री से। श्रीलंका वन ऑफ दिस एक ऐसा एग्जाम्पल है कि इतनी ज्यादा बुरा हालत होने की या इतनी बैड कंडीशन में आने की वजह से उसने कर्जा बहुत ले लिया था चाइना से स्पेशली। तो चाइना का वो इंटरेस्ट भी नहीं दे पा रहा था, प्रिंसिपल तो दूर की बात है। तो चाइना ने बोला एज पर एग्रीमेंट ये सारी चीजें मेरी हो जाएगी धीरे धीरे। तो मेजर चीजों पे चाइना का कब्जा हो गया, इंटरेस्ट इतना जा रहा है तो दिक्कत हो रही है। तो अगर कुछ ऐसा पॉलिसी हो कि हम कर्जा बाहर वालों से ना लेके अंदर ही, क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत पैसा है, आप आबादी देखो 130 करोड़, एक एक रुपए किसी से लेके देखो करोड़पति बन जाओगे आप।
तो गवर्नमेंट क्या पॉलिसी लाती है, पैसे की जरूरत होती है तो गवर्नमेंट कहती है बॉन्ड लेके आ रहे हैं। डेली के लाखों घर बिकते हैं और खरीदे जाते हैं, लाखों एसेट्स बिकते हैं खरीदे जाते हैं। गवर्नमेंट बोलती है कि आप एक काम करो, आपको या तो मुझे capital gain दो, अगर बचना चाहते हो तो जहां बोल रहे हैं पैसा डाल दो। गवर्नमेंट को पैसा जरूरत पड़ रहा है, गवर्नमेंट ने क्या करा, एक बॉन्ड बना दिया। जैसे कि National Highway Authority of India, NHAI, मैंने आईए कर दिया, एआई, जो कि नितिन गडकरी इस टाइम पे हमारे देश का जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है वो क्या करते हैं, सड़कें बनाते हैं। अब सड़क मामूली थोड़ी है, यहां से आप पंजाब जा रहे हो कितनी लंबी दूर है, तो पूरा तैयार करना काफी पैसा लगता है, करोड़ लाखों करोड़ रुपए लग जाते हैं। लेकिन वो सड़क बनाते हैं जब, तो वहां से पैसे आते हैं टोल टैक्स के थ्रू उनको, लेकिन पहले लगाएंगे तभी तो टोल टैक्स से पैसे आएंगे। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, भैया हम जाते हैं एक तो वर्ल्ड बैंक से पैसे ले लेते हैं, चाइना से पैसे ले लेते हैं, पता चला भैया चाइना से पैसे ले लिया, वर्ल्ड बैंक से पैसे ले लिया, हमारे ऊपर प्रेशराइज कर रहा है, ये करो वो करो। हम हिंदुस्तान से पैसा इकट्ठा करते हैं, बोलते हैं जो भी पैसा capital gain का है आप उससे ये वाला बॉन्ड खरीद लो, हम आपको एग्जेम्प्ट कर देंगे, आपसे टैक्स लेंगे ही नहीं। और मजे की बात, यहां पे आपको हम एफडी से ज्यादा इंटरेस्ट भी देंगे, आपको एफडी से ज्यादा यानी इंटरेस्ट भी ज्यादा, इंटरेस्ट भी टैक्स फ्री, इंटरेस्ट पे भी हम नहीं लेंगे टैक्स, कुछ ऐसे लेके आते हैं स्कीम, यानी आपका फायदा ही फायदा रखेंगे वो यहां पे, ताकि आपने एक करोड़ रुपए का घर या चालीस लाख पचास लाख का घर से पैसा कमाया है, capital gain आपका मान लेते हैं पचास लाख है, तो पचास लाख के ऊपर बीस परसेंट कितना जाएगा, दस लाख रुपए टैक्स, बचा क्या, चालीस लाख जेब में, दस लाख तो चला ही गया। आपने क्या करा, पचास लाख रुपए अगर जमा कर दिया, वो जीरो टैक्स, जीरो, तो कुछ किया नहीं, दस लाख रुपए का रिटर्न मिल चुका है, समझ रहे हो। अगर आप मान लो उस पैसे को नहीं जमा करवाते हो गवर्नमेंट के अकाउंट में, तो ऐसे सिचुएशन में दस लाख का टैक्स गया, एक तो ये चला गया आप बीस परसेंट। अब सर बीस परसेंट एफडी के ऊपर पता है कितना रेट चल रहा है, छह परसेंट। चार साल पैसे जमा करोगे ना एफडी में, तब जाके आपको बीस परसेंट का रिटर्न मिलेगा। तो इन्होंने क्या करा कि सर आप हमारे पास जमा करवाइए पैसे और आपसे हम capital gain, पहली कंडीशन। दूसरा, इस पैसे को पांच साल तक निकालना नहीं है, ऐसा नहीं कि आज जमा करवा दिया कल डिडक्शन लेके कर बोलो कि ला मेरे पैसे वापस दे दे, अब मैं नहीं दे रहा। बोला पांच साल तक लॉक इन है। लॉक इन का मतलब क्या होता है, उसको फ्रीज कर दिया जाता है कि पांच साल तक आप इसमें से पैसे निकालना नहीं है, निकाल सकते हो, तो जैसे ही निकालोगे तो capital gain में टैक्सेबल हो जाएगा। अगर ये लॉ बना देते ना कि निकाल भी नहीं सकते तो लोग पैसे नहीं डालते, बोलते भैया अगले साल पैसे की जरूरत पड़ जाए तो।
तो निकाल सकते हो, लेकिन फिर आपको टैक्स देना। तो उन्होंने कुछ बॉन्ड कहे, एनएचआई कहा है, आरईसी कहा है उसने, रूरल इलेक्ट्रिकल जो गांव-गांव बिजली पहुंचाने का काम होता है उसे आरईसी कहते हैं। तो ऐसे जगह पे जो गवर्नमेंट ने स्पेसिफाई किया डेवलप करने के लिए फंड की जरूरत है, तो गवर्नमेंट बाहर से ना लेके किससे वसूल रहा है, इंडिया में, इंडिया के पब्लिक से ही वसूल रहा है। जब इंडिया के पब्लिक से ही वसूलेगा अगर गवर्नमेंट पैसे को इकट्ठा करेगा तो उसके ऊपर कोई प्रेशराइज होगा ही नहीं, क्योंकि पब्लिक को हम बाद में धीरे धीरे दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और पब्लिक के पैसे खा भी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, और बाहर वालों के पैसे तो नहीं खा सकते ना हम। हालांकि ये पैसे हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल होता है, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट खा जाएगी, क्योंकि अभी रोड बना दिया, उस रोड से जितना टोल टैक्स आ रहा है वो सब आपको धीरे धीरे मिल जाता है। तो गवर्नमेंट ने एक तरीके से फ्री फंड में बना लिया अपना रोड, पैसे भी इकट्ठा कर लिए उससे। और वो तो ये आरईसी एनएचआई सर इसके अंदर बोला भैया हम सीधी सी बात बोलते हैं, छह महीने के अंदर अंदर आपको ये बॉन्ड खरीदना है, छह महीने के अंदर यहां पैसे लगाने हैं। इसके अंदर क्या सोचना, दो साल पहले एक साल बाद वाली बात, आपको पता है यहीं पैसे लगाने हैं तो छह महीने के अंदर अंदर लगा दो। अगर छह महीने बियॉन्ड हो गए, छह महीने क्रॉस हो गए तो हम आपको नहीं देंगे डिडक्शन। यानी जिस दिन आपका होगा या तो रिटर्न फाइल करने से पहले या छह महीने, विच एवर इज अर्लियर, आपको इन्वेस्ट कर देना है यहां। तो अगर आप इस तरीके से काम करते हो तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। कहां पे, 54। तो 54 ईसी क्या कहता है, कोई भी एसेट्स बेच के गवर्नमेंट के कहे हुए बॉन्ड के ऊपर पैसा लगा दीजिए, आपको डिडक्शन मिल जाएगा। जो बॉन्ड खरीदा है या जो आपने इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी बॉन्ड खरीदा है उसको कितने साल तक नहीं बेचना, पहले तीन हुआ करता था, अब उसको लॉक इन पीरियड कर दिया पांच। कितने पैसे सर इसमें लगा सकते हैं, मैक्सिमम लिमिट गवर्नमेंट ने कर दिया भाई ज्यादा नहीं, पचास लाख से ऊपर लगाओगे तो डिडक्शन, मतलब पचास लाख रुपए तक का डिडक्शन अवेलेबल है। अगर आपने मान लो साठ लाख रुपए लगाया तो मिलेगा पचास का ही। मैक्सिमम लिमिट कितना है, पचास लाख, जो कि not a small amount, huge amount है। आपको कितना मिल जाएगा, पचास लाख का डिडक्शन मिल सकता है। कितने दिन में आपको इन्वेस्टमेंट करना है, छह महीने में इन्वेस्टमेंट करना है। यह था हमारा 54 ईसी। तो फटाफट से एक बार हम पढ़ लेते हैं 54 ईसी क्या कहता है। सेम इसी पे है 54 डबल ई भी, 54 डबल ई बाद में आया, ये शुरू से चल रहा था तो कुछ सेक्शन बीच में आता है, तो 54 डबल ई भी देख लेते हैं, फिर एक साथ ही पढ़ लेंगे। सर 54 डबल ई कहता है, वो भी यही कहता है 54 डबल ई के एनी काइंड ऑफ कोई भी किसी भी तरीके का एसेट्स बेचिए और आप हमारे बताए हुए जगह पे पैसे लगाइए। यहां पे तो बॉन्ड था, वहां पे उन्होंने एसेट्स बता दिया, इस एसेट्स में लगाइए पैसे। जैसे कि मान लो अभी हाल फिलहाल में जो ज्यादा से ज्यादा गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है ईवी को, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, सोलर को, अब भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने वाली कंपनी को पैसे की जरूरत पड़ रही है, गवर्नमेंट ने कहा इसके एसेट्स खरीदो, मतलब यहाँ पैसा लगाओ तो हम आपको 54 डबल ई में डिडक्शन देंगे। सोलर जो कंपनी काम कर रही है, आप सोलर के काम में एसेट्स में पैसा लगा दो, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, तो यहाँ पैसा लगाओगे तो हम डिडक्शन कहाँ देंगे, 54 डबल ई में। ये तो पहले तो सोलर का कोई मतलब नहीं था, पहले ईवी का, तो नए नए जैसे जैसे आते हैं तो गवर्नमेंट क्या करती है, वहाँ पे सब्सिडरी भी देती है उस तरीके से, और उसी के अकॉर्डिंग रहता है सारा। बच्चे कह रहे हैं सर वीडियो लैग हो रहा है, एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, कोई बात नहीं, अब दोबारा चेक कर लीजिए। तो सर 54 डबल ई भी सेम है, मैं एक बार पढ़ूँगा आपको समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चलिए सर पढ़ लेते हैं आपके सामने। और हाँ मजे की बात इसके अंदर एक चीज और, जैसे कि इन दोनों सेक्शन में आपको capital gain डिपॉजिट में पैसा जमा करके रख लेते थे सर, capital gain डिपॉजिट में इसलिए रख लेते थे, मकान ढूंढ रहे हो एक डेढ़ साल लगेगा तो जेब में लेके पैसा घूमना नहीं है, जमा कर दो। और यहाँ ज्यादा दिन तो जेब में रखे रहेगा ही नहीं पैसे, फटाफट से इन्वेस्ट करते हो। यहाँ पे capital gain डिपॉजिट में जमा करने का परमिशन अगर आप कर देते हो तो डिडक्शन नहीं मिलेगा ऐसे सिचुएशन में। डिडक्शन कह दिया मैंने, एग्जेम्पशन। चलिए सर क्या कहता है सेक्शन 54 पहले इसी कर रहे हैं, किसको मिलेगा, हु कैन क्लेम, कोई भी। एसेट ट्रांसफर, ये थोड़ा सा एरर है सर, ये एरर है, ये थोड़ा सा इधर वाला पॉइंट इधर शिफ्ट हो गया, यहाँ पे होगा any long term capital assets, जिसके पास 10 ईयर है वो ठीक कर लेंगे सर, ये एरर है, यहाँ आएगा any long term capital assets, यानी एज इट इज सेम। इसके बाद कहता है period of possession of the assets any long term capital assets, यानी आपका लॉन्ग टर्म होना चाहिए एलटीसीजी, यानी लॉन्ग टर्म के अंदर मतलब सर शेयर्स को अगर 13 महीने बाद अगर बेच के कहीं इसमें पैसे लगा दे तो चलेगा, चलेगा। लैंड एंड बिल्डिंग को 25 महीने बाद चलेगा, ज्वेलरी को 37 महीने बाद चलेगा, यानी हर किसी के लिए लॉन्ग टर्म अलग अलग है। तो यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म था उसके लिए ये बताया गया, समझ रहे हो बात को। आगे कहा गया sir nature of eligible exemption कौन सा मिलेगा सर, लॉन्ग टर्म मिलेगा, लॉन्ग टर्म मिलेगा। आगे देखते हैं एलिजिबल सर, एलिजिबल ये हमारा 54 EC, मैं यहाँ लिख देता हूँ।
यहाँ मैंने एक बार दिखाने के चक्कर में 54 EC है और ये 54, ठीक है। कहता है क्या खरीदना है सर? एलिजिबल न्यू एसेट्स, कौन से न्यू एसेट्स खरीदा जाए? कहता है सर न्यू एसेट्स जो खरीदना वो खरीदना है bond, NHAI, REC power finance corporation, Indian railway finance corporation, Indian railway को, any bond notify by the central government, redeemable after 5 year और मैक्सिमम लिमिट 50 लाख। कहता है कि भैया बॉन्ड आरईसी का, रेलवे कॉर्पोरेशन का या फिर एनएचआई का बॉन्ड खरीदना है। अगर सरकार को लगता है कि भैया और किसी भी पॉइंट से कहीं डेवलप करना है तो वो ऑफिशियल गैजेट के अंदर नोटिफाई कर देगी और उस दिन से इसके अंदर वो पॉइंट भी ऐड हो जाएगा। अभी तो तीन ही है, एक तो आरईसी, आरईसी क्या है sir? Rural electric, electronic company corporation है जो कि गांव-गांव बिजली पहुंचाने का काम करती है, तो ये आरईसी है। इसके बाद सर और क्या है सर? एनएचआई तो पता ही चल गया। रेलवे, रेलवे कॉर्पोरेशन में मतलब अब देखा होगा कि, अम, जब फर्स्ट टाइम पे इंडियन गवर्नमेंट आई थी या जब भी गवर्नमेंट आती है तो रेलवे में सबसे बड़ा जो रेलवे का अगर माना जाए लाइन किसका है, इंडिया का ही है। तो इतने बड़े में पैसे की जरूरत पड़ती है, तो रेलवे का पहले नहीं था ये रेलवे, अब एड ऑन कर दिया गया है रेलवे। और उसको रिडीमेबल का मतलब क्या होता है सर? उसके पैसे आपको निकालने नहीं है, कब तक? 5 साल। कितने रुपए देने हैं sir? Maximum period of allowed investment कब कर सकते हो? तो बोला गया सर करना है 6 महीने में डेट ऑफ सच ट्रांसफर, जिस दिन बेचोगे 6 महीने के अंदर हो जाना चाहिए। क्वांटम अमाउंट, तो सर अमाउंट जो दिया गया लोअर ऑफ कितने, 50 लाख, इससे ज्यादा कर दो, मना नहीं है, सरकार बोल रही है दे दो, लेकिन आप डिडक्शन सिर्फ 50 लाख का ही ले पाओगे एग्जेम्पशन। समझ में आई बात आपको? सर क्या capital gain है? नहीं है, डिपॉजिट में नहीं है। ये था 54 EC। अगला है 54 डबल ई। सर 54 डबल ई एक ही है यहाँ पे, 54 डबल ई। सर 54 डबल ई क्या कहता है? सिमिलर, एकदम सेम, कुछ फर्क नहीं है। कहता है कि एनी एसएससी किसी को मिलेगा, चेक करिए। लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स कोई भी होना चाहिए, सेम है। एनी एलटीसीए स्पेसिफाइड एसेट्स एक चार दो हजार सोलह, एक चार दो हजार सोलह के बाद आपको वो एसेट्स खरीदना है जो स्पेसिफाइड कर दिया गया हो उसके कानून में। स्पेसिफाइड का मतलब मान लेते हैं इस साल गवर्नमेंट ने, जो भी गवर्नमेंट है, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति ईवी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की कंपनी के इक्विटी शेयर खरीदेगी तो उससे क्या होगा, उस कंपनी के पास पैसा आएगा और आपको 54 EC में एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अगले बार ट्रेंड आ गया सोलर का, उसने बोला अब इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं होगा, जो सोलर में पैसे लगाएगी उसको मिलेगा। तो इस तरीके से कंपनी, अ, जो गवर्नमेंट है वो नोटिफाई कर देगी। आगे कहता है ये लॉन्ग टर्म ही होना चाहिए सर, शॉर्ट टर्म में नहीं मिलेगा। उसके बाद देखें क्या कहता है, इन्वेस्टमेंट करना है ऑफ होल और any part of capital gain in long term specify filed assets as stipulated in the section, maximum 50 lakh transfer after 3 year, maximum 50 lakh. Sir यहां पे 3 साल है, जैसे यहां पे 5 साल तक रिडीम नहीं करना था, यहां पे थोड़ा रिलैक्सेशन देके कितना कर दिया गया। तो जैसे कई बार लगता है सर जब ये सेक्शन था ही तो इसको क्यों जिंदा किया, जब ये सेक्शन था तो ऑप्शन दे दिया गया भैया अगर तुम्हें जल्दी पैसे चाहिए तो तुम यहां पैसे लगाओ, 3 साल में आपके पैसे रिटर्न, क्योंकि 5 साल लॉक इन करना एक बड़ा अमाउंट है, बड़े, अ, बहुत ज्यादा टाइम पीरियड है, जल्दी करना आप पसंद करोगे। Sir investment should be made within a 6 month, ये सब कुछ सेम रखा गया। लोअर 50 लाख capital gain डिपॉजिट का यहां पे भी नहीं मिलने वाला है, बड़ी सीधी सी बात है। तो हमने अभी 54B, 54, 54EC और साथ के साथ हमने 54 डबल ई भी देख लिया। किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए, कोई समस्या, कोई परेशानी? यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा है? यहां तक बताइए कोई समझ, कोई समस्या परेशानी? प्रैक्टिकल क्वेश्चन हम लेंगे इसका, मैं सोच रहा हूं पहले एक बार पूरा चार्ट खत्म कर ले फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन ले लेंगे। किसी को कोई दिक्कत हो तो बताइए। खुशी का कहना है दिक्कत है, यस बताइए। अच्छा वॉइस की पूछ रहे होंगे, क्लियर है, ठीक है ठीक है ठीक है, समझ गए समझ गए समझ गए। एमडी सनोवर, आप चैट में लिख दीजिए जो डाउट है जिसका भी, क्योंकि देखो डाउट के बाद जो मैं लेता हूं सेशन वो अभी तो नहीं, आप रजिस्टर रखा करिए, लिख लिया करिए कि लास्ट के क्लास में, क्योंकि अभी एक बार मैंने लेना चालू किया फिर काफी बच्चे फिर पूछने लग जाते हैं, पूछने लग जाते हैं, उसके अंदर कुछ जेन्युइन डाउट भी होते हैं, कुछ दूसरे चैप्टर से रिलेटेड भी आ जाते हैं, तो टाइम हमारा सारा उसी में निकल जाएगा, तो पढ़ेंगे कब। चैप्टर खत्म होने के बाद आप हैंड रेज कर सकते हैं।
54 EC, 54 EC शायद आप लेट ज्वाइन हुए हो इसलिए है, मैं भी लास्ट में हैंड रेज करके मैं दोबारा से पूछ लूंगा, बता दूंगा। वैसे नॉर्मली 54 EC क्या कहता है मैं बता दूं सर, 54 EC कहता है कि आप कोई भी एसेट्स बेचिए और आप खरीद लीजिए नोटिफाइड बॉन्ड को, तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा, लेकिन 6 महीने के भीतर खरीदना है और उस बॉन्ड को 5 साल तक खर-, बेचना भी नहीं है, और, और आपको मैक्सिमम 50 लाख रुपए तक ही खरीद सकते हो, सिंपल सी बात है।